अभी अभी एक बड़ी खबर सामने आई है कि नागिन थ्री के famous actor Pearl V Puri को कर लिया है मुंबई पुलिस ने गिरफ्तार। एक महिला ने Pearl V Puri पर गंभीर आरोप लगाए, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसके पीछे की पूरी वजह क्या है? तो दोस्तों, चलिए आपको इसके पीछे की पूरी सच्चाई बताते हैं। मुंबई के वालिव पुलिस स्टेशन ने Naagin three fame actor Pearl V Puri को 4 जून को देर रात रेप केस में गिरफ्तार कर लिया। और ये रिश्ता क्या कहलाता है कि करण मेहरा के बाद अब ये दूसरी ऐसी बड़ी गिरफ्तारी सामने आई है जिसमें एक्टर को देर रात गिरफ्तार किया गया है। और इस पूरे मामले में एक्टर पर एक बहुत ही बड़ी धारा लगाई गई है। आपको बता दें कि Pearl V Puri पर पॉक्सो एक्ट की धारा लगाई गई है, जो कि बहुत ही बड़ी धारा मानी जाती है। साथ ही जिस लड़की ने Pearl V Puri पर आरोप लगाए हैं वो एक नाबालिग लड़की है, जिसकी वजह से ये तो साफ है कि Pearl V Puri पर काफी मुसीबतों का पहाड़ टूटने वाला है। आपको बता दें, Pearl V Puri करिश्मा तन्ना के साथ भी रिलेशनशिप में रह चुके हैं। वहीं इस मामले में कोई भी खुलकर पूरी तरह खबर सामने नहीं आई है, लेकिन कुछ खबरें आ रही हैं जिसमें ये कहा जा रहा है कि Pearl V Puri पूरी तरह से इनोसेंट हैं और ये उन पर झूठे इल्जाम लगाए जा रहे हैं। आपको बता दें कि इस पूरे मामले में उस महिला ने ये बयान दिया है कि पहले उसके साथ कार में रेप किया गया, फिर उसके बाद इसे बार-बार उनके साथ दोहराया गया और इसी सिलसिले में Pearl V Puri को पॉक्सो एक्ट के तहत नाबालिग लड़की से रेप के आरोप में गिरफ्तार किया गया है। एक्टर को वालवी पुलिस स्टेशन ने अपनी गिरफ्त में लिया और अभी उनसे पूछताछ चल रही है। इस मामले में अंबोली पुलिस भी मदद कर रही है। वैसे तो Pearl V Puri अक्सर अपने रिलेशनशिप्स को लेकर सुर्खियों में रहते हैं। करिश्मा तन्ना के साथ उनका रिश्ता काफी चर्चाओं में रहा था। काफी समय ये दोनों एक साथ भी रहे, लेकिन कुछ टाइम बाद ही अनबन के चलते दोनों का रिश्ता खत्म हो गया था। आपको बता दें कि Pearl V Puri के साथ पांच और लोगों की गिरफ्तारी की गई है, जिनके बारे में अभी तक कोई जानकारी नहीं दी गई है कि वो कौन हैं और किस इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं। तो दोस्तों, आगे क्या होगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन दोस्तों, आपको क्या लगता है कि Pearl V Puri पर जो आरोप लगाए गए हैं क्या वो सही होंगे या गलत? आप अपनी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़ी और भी ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट्स जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें।